हेलो दोस्तों एक बफिर से स्वागत है मारे यूटूब चनल में आपका दोस्तों आज के इस वीडियो के दर हम रिव्यू करेंगे टाटा की आने वाली नई एच फाइफ एक्स सीरिस का देश की महान ओटो मूबाल कंपणी निर्माता टाटा मोटर जल्द ही इंडियन मार्केट में अपनी नई कार लौंच करने जा रही है कंपणी की ये कार टाटा एच फाइफ एक्स होगी जिसे हाली में टेस्टिंग के दोरान पूर्णे में स्पोर्ट किया गया था जानकारे के मुझता भी बात करें तो पौर्टेक्शन वर्चन फाइफ सीटर और सेवन सीटर दोनों के साथ इसमें लौंच किया गया है इंडियन मार्केट में इस कार को अगले वर्च तक लौंच किया जा सकता है कंपनी सुत्रों का दोस्तों यही कहना है कि यह जो दमदार A.C.B. होगी वो नए उप्टिममल के साथ मोडिलर एंटी फेक्शन ग्लोबल एडवांस प्लेटफोर्म पर तयार किया जाएगा इसके साथी दोस्तों हम आपको important information बताते हैं कि टाटा मोटर्स की योजना यह है कि 2000 तीबी से लेके 24 तक प्लेटफोर्म पर टियाको, टेगोर, हेक्सा और नेक्सस भी पेश करने की अनुमती मिली है अब टाटा की H5X को फियेट वाला डीजल इंजन इसमें दिया जाएगा जो की manual और automatic gearbox से less होगा इसके अनुमती मुली 15 लाग रुपए के आसपास होने की संबावना है इसके साथ ही दोस्तों इंडियन मार्केट में इक कार का सिधा सिधा मुकाबला जो होगा वो जीप कमपास से होगा अब टाटा की H5X के अगर बात करें दोस्तों इसमें आने वाले इंजन दोस्तों जीप जैसा इसमें कमपास दिया गया है इसके साथी दोस्तों इंडियन मार्केट में जीप कमपास को ग्रहाकों को बहुत जादा ही अच्छा रिस्पोंस मिलता है अब दोस्तों बात करते हैं अगर इसके स्पेसिफिकेशन और पाइस के बारे में था हम आपको बज़ते हैं भारत में इसके मुली 15.8 रुपए एक शोरूम प्राइस रखी गई है जीप कमपास में 1.4 लीटर का मल्टी एर टर्बो चार्जर पेटरोल इंजन वह 2.0 का टर्बो चार्जर मल्टी इंजन इसमें दिया गया है इन इंजनों की शमता दोस्तों अलग-अलग है इन पेटरोल इंजन में 162 पीएस की शमता और 250 अनम टॉर्क जनरेट करने की में सक्षम है इसका डिजल इंजन की करबात करे तो 143 पीएस की शमता के साथ 350 अनम टॉर्क जिसमें जनरेट करेगा अब इन दोनों के अंदर दोस्तों इंजिनों के अंदर आपको 6-speed manual transmission से इसमें less किया गया है जबकि इसके petrol engine के साथ 7-speed का DTS का इसमें दिया गया है जबकि 7-speed अगर DCT के बात की जाए तो तो काफी साथ इसमें एक advanced तरीके से इसमें एक नई function का use भी किया गया है I hope कि दोस्तों अमार्टी जण करेंगर आपको पसंद आईए तो प्रिस हमारे वीडियो को लाइक करें शेयर करें और ऐसे ही लेटेस्ट अप्रिक भी लिए हमारे चुक्त को सब्सक्राइब करें